हेलो फ्रेंड्स, एक्सरसाइज 6.2 चल रही थी अपनी, और एक्सरसाइज 6.2 का एक्सरसाइज 6.2 का क्वेश्चन नंबर 3 देखिए। क्वेश्चन नंबर 2 कंप्लीट हो गया तो question number 3। My dear student, इस क्वेश्चन में गिवन डाटा किया अपने को। गिवन जो है, पहली चीज तो दिए, एक डायग्राम देख लीजिए तो उससे आपको थोड़ा सा आसानी से समझ में आ जाएगा। इसमें एक डायग्राम दिया हुआ अपने को, ये वाला, ये देखिए, ये डायग्राम अपने को क्वेश्चन में दिया है। ये आपका ए, ये बी, ये सी, ये डी, ये आपका एम, ये है एन और ये हो गया आपका एल। ओके, इसके अलावा जो क्वेश्चन में दिया है, एल एम जो आपको दिख रही है वो पैरेलल है सी बी के। डायग्राम में भी दिख रहा होगा आपको, एल एम मतलब ये वाली है ना, ये किसके पैरेलल बता रहा है, सी बी के। वैसे ही एल एन जो है वो सी डी के पैरेलल है, है ना। ये क्वेश्चन में गिवन डाटा, एल एन जो है is parallel to C D, parallel to C D. Now अपने को प्रूफ क्या करना है इस क्वेश्चन में, टू प्रूफ, प्रूफ करना है A M upon A B equal to A N upon में A D, ठीक है। A M upon A B, A M मतलब ये अपॉन में ए बी मतलब ये पूरी रेखा, इसका रेशियो ए एन अपॉन में ए डी की रेशियो के इक्वल होगा। ये अपने को प्रूव करना है इस क्वेश्चन में। बहुत आसान है, बहुत सिंपल क्वेश्चन है, देखिए कैसे करेंगे इस क्वेश्चन को। नाउ अपने को जो प्रूव करना है उसको साथ लेके चले, ठीक है। सबसे पहले मैं Triangle ले रहा हूं आपका ए बी सी, ठीक है, मतलब ए बी सी, इस लाइन के ऊपर का Triangle लिया मैंने, ए बी सी Triangle. इस ए बी सी में मेरे को क्या दिया हुआ, मेरे को ये दिया हुआ भैया कि एल एम जो है वो पैरेलल है किसके, सी बी के या बी सी के, है ना। एल एम जो है वो बी सी के पैरेलल है। अगर इस Triangle की एल एम जो है बी सी के पैरेलल है, इसका मतलब क्या, अपना बीपीटी थ्योरम क्या बोलता है कि यदि ये लाइन इसके पैरेलल हो तो इसके जो लाइन को कट करने वाले पार्ट है, मतलब ए से एल तक अपॉन में ए सी, है ना, इसलिए यदि ये पैरेलल है तो बीपीटी थ्योरम बोलती है कि इसकी दो भुजाएं एल एम अपॉन में ए सी, ध्यान से सुनना, कौन सी ली मैंने, ए एल मतलब ये यहां से यहां तक और ए सी मतलब ये यहां से यहां तक पूरी, यही होता था Triangle में अपन ने पढ़ा। ये किसकी रेशियो के बराबर होगा भैया, ए एम अपॉन में ए बी के, A M upon A B. देखो कुछ भी नहीं करा मैंने, सिंपल सा जो गिवन है मेरे को पहला एबीसी Triangle में ऊपर वाले में ये गिवन है, L M L N L M parallel is B C. और बीपीटी थ्योरम बोलती है कि यदि ये दो रेखाएं पैरेलल है किसी Triangle में तो उनका अनुपात जो है, कौन कौन सा अनुपात, कौन कौन सा रेशियो, एल अपॉन में ए सी इक्वल टू होगा ए एम अपॉन में ए बी के। ये किसके थ्रू बोल रहा हूं मैं, by BPT, BPT, by BPT. Clear. ये अपनी बीपीटी थ्योरम से ये हो गया एक चीज। इक्वेशन नंबर वन दे दीजिए, चलिए इसको। नाउ अब सेकंड Triangle लीजिए। अब नीचे वाला Triangle ले रहा हूं मैं ए सी डी, ए सी डी, ध्यान से देखिएगा। ए सी डी में मेरे को क्या दिया भैया, एल एन जो है ये गिवन डाटा है, L N is parallel to C D, है ना, this is given data, मैं कहीं से नहीं लिखा, ये गिवन है, ये गिवन डाटा। यदि ऐसा है नीचे वाले Triangle में भी तो ये दो भुजाओं का रेशियो देखिए भैया, ए एल अपॉन में ए सी इक्वल टू होगा ए एन अपॉन में ए डी के, है ना। तो यहां से भी क्या होगा कि भैया A L upon A C करूंगा तो ये किसके इक्वल होगा, A N upon A D, correct. ये भी किससे बोला मैंने, by BPT theorem, by BPT, दो बार बीपीटी थ्योरम ही लगी है इसमें। This is the equation number second. Clear? Equation number second आपको क्लियर हो गया। बीपीटी थ्योरम के थ्रू मैंने आपको दोनों Triangle में बीपीटी थ्योरम अप्लाई करी है ना, बेसिक प्रोपोर्शनलिटी थ्योरम, और क्या करा मैंने, दो रिलेशन निकाल लिए, दो इक्वेशन निकाली। डियर स्टूडेंट, अपने को जो प्रूफ करना ध्यान से देखोगे तो ये अपने को दोनों इक्वेशन मिला के प्रूफ होता हुआ नजर आ रहा है। देखिए ए एम अपॉन में A B equal to A N upon A D. अब पहली इक्वेशन देखोगे तो भैया A L upon A C equal to ये है, और दूसरी इक्वेशन में भी A L upon A C equal to ये है, मतलब A L upon A C दोनों इक्वल है, तो इनकी राइट हैंड साइड भी इक्वल पुट की जा सकती है, है ना। यदि right hand side equal put करे तो यहाँ लिखेंगे from equation first and second. My dear student, केवल मैंने कुछ भी नहीं करा, ये जो सेंटर लाइन थी इसके ऊपर का Triangle और इसके नीचे के Triangle में बीपीटी थ्योरम का इस्तेमाल करा, दो इक्वेशन मिली और दोनों से मेरे को प्रूफ हो गया। क्या प्रूफ हो गया? A M upon A B equal to मिल गया मेरे को A N upon A D, A N upon A D. Clear? ये यही मेरे को प्रूफ करना था, ठीक है। ये था आपका क्वेश्चन नंबर थर्ड, नोट डाउन कर लीजिए या इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, आसान क्वेश्चन था। इसके बाद अपन नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नाउ क्वेश्चन नंबर फोर देखिए, क्वेश्चन नंबर फोर का ये डायग्राम दिया हुआ है आपको और गिवन डाटा देखिए, डायग्राम में भी देखते जाइए, D is parallel to A C, है ना। डायग्राम में देखोगे तो देखिए ये डी ई जो है, डी से ई तक, ये किसके पैरेलल बता रहा है, ए सी के, एंड डी एफ, डी एफ भी पैरेलल है ए ई के, डी एफ पैरेलल है ए ई के। Clear? This is given in the question. D F जो है वो ए ई के पैरेलल है एंड डी ई जो है वो ए सी के पैरेलल है। ओके, प्रूफ करना है मेरे को कि बी एफ अपॉन में F E, B F upon F E जो है इक्वल होगा बी ई अपॉन ई सी के।
ठीक है, ये रेशियो दोनों बराबर होगा। आसान है क्वेश्चन। देखिए क्वेश्चन, अ, जो है शुरुआत कहाँ से करेंगे, Triangle एबीसी से। भैया Triangle एबीसी लिया मैंने, ध्यान से देखिएगा, एबीसी मतलब पूरा फुल Triangle ले रहा हूं मैं, ठीक है। एबीसी में चूंकि मेरे को गिवन क्या है, गिवन ये है कि भैया जो डीई है वो पैरेलल है एसी के। ध्यान से देखिए, डीई ये रही, किसके पैरेलल है, एसी के, इसी Triangle का पार्ट है, है ना। डी पैरेलल यदि एसी का, इसका मतलब यदि ऐसा है तो क्या होगा डियर, इसलिए जो आपका बी डी देखिए, B D upon D A, B D upon D A वो किसके बराबर हो जाएगा आपका, B E upon E C. किसके थ्रू बोल रहे हैं अपन ये भैया, बाय बीपीटी थ्योरम, है ना, बेसिक प्रोपोर्शनलिटी थ्योरम यही बोलती है आपकी। किसी Triangle की दो लाइनें पैरेलल है तो ये हो जाएगा। ये इक्वेशन नंबर वन दे दीजिए। Clear. Now second thing, Triangle A B E को देखिए, Triangle ए बी ई। अब Triangle ए बी ई को देखिए, A B E, A B E में देखोगे आप तो मेरे को कह दिया भैया डी एफ जो है वो पैरेलल किसके है, ए ई के, है ना। डी एफ ए ई के पैरेलल है यदि, तो इस Triangle में जो बी डी है अपॉन में यदि मैं ए डी रखूं या डी ए रख लो कोई बात नहीं, तो ये किसके इक्वल हो जाएगा, B F upon F E. Same concept लगा, मतलब by BPT theorem, by BPT theorem. ये हो गई आपकी इक्वेशन नंबर सेकंड। क्लियर। क्या करा मैंने, केवल दो Triangle जो, जो मेरा डाटा रिलेटेड था मैंने उसको देखा, है ना। अब दोनों थ्योरम से फ्रॉम इक्वेशन फर्स्ट और सेकंड से देखोगे, from equation first and second, देखो लेफ्ट हैंड साइड देखोगे तो B D upon D A देखेगा आपको, मतलब राइट हैंड साइड इक्वल हो सकता है, तो right hand side equal put करता हूं यदि मैं, तो बी ई अपॉन में ई सी ये किसके इक्वल होगा आपका, B F equal to F E. Clear? यही प्रूफ करना था। आप देखो ध्यान से अपने को प्रूफ क्या करना है, तो क्वेश्चन बहुत आसान है, बस आपको जो है गिवन डाटा और प्रूफ करने वाले डाटा को सही से इस्तेमाल करते आना चाहिए। ठीक है, आपके क्वेश्चन बहुत आसान है, केवल बीपीटी का कंसेप्ट ही लगा रहा हूँ, है ना। अगर आपको कुछ क्लियर नहीं होता तो आप बीपीटी को दो चार बार बना के देख लीजिए, आपको आसान हो जाएगी जी। ओके।